आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Successkey98 में। और ये वीडियो है मैथ के ऊपर, जो इससे पहले मैं लेकर आया था आपके पास रीजनिंग का, जो मैं बोला था Expected Question है, सेम पैटर्न जो पैटर्न 2nd और 3rd Decdember को फॉलो कर रहा था, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आगे आपको क्वेश्चन दिखलाऊंगा टोटल और कुछ बातें बताऊंगा जो मैथ और रीजनिंग के रिगार्डिंग है, जो आपको 9th और 10th को जिनका भी एग्जाम है उनको बहुत ज्यादा हेल्प हो सके, ठीक है।
सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए यूट्यूब के ऊपर हमारे चैनल Successkey98 को सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए इस बेल के आइकन को ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने को मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में।
जैसे मैं बोल रहा था कुछ क्वेश्चन है, मैं आपको 35 क्वेश्चन टोटल जो क्वेश्चन मैंने कवर किया है वो 34 है, एक क्वेश्चन कम है जो डीआई से है, ठीक है। That means DI में टोटल 4 क्वेश्चन है, ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन है। अब मैं बात करूं रीजनिंग और मैथ में तो बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ठीक है। अगर जो सेकेंड और थर्ड को एग्जाम हुआ तो रीजनिंग में टोटल 35 क्वेश्चन थे जो डुएबल थे, ठीक है। बट इन अदर साइड अगर मैं बात करूं, डिस्कस करूं मैथ सेक्शन को लेकर, तो मैथ में 35 क्वेश्चन डुएबल नहीं है। बहुत सारे जिन बच्चों का मैथ में बहुत अच्छा कमांड है वो तो बिल्कुल कर लेंगे, लेकिन रीजनिंग में अगर मैं परसेंटेज की बात करूं आउट ऑफ 100 मोर देन 70% बच्चे आउट ऑफ 35 35 कर लेंगे, लेकिन मैथ में 30 से 40% बच्चे ही 35 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे। हालांकि दोनों ही बहुत ईजी आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन मैथ में जो सबसे बड़ा फंडा है, देखो आपको पता है 15 क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन से है, 5 क्वेश्चन है सीरीज से और 5 क्वेश्चन है डीआई से। जो ये 25 क्वेश्चन है वो तो बहुत इजी है, बट जो लास्ट के 10 क्वेश्चन है, यानी मिसलेनियस की बात कर रहे हैं, यानी अर्थमेटिक, वहां पर क्या है 10 क्वेश्चन करना थोड़ा मुश्किल है because question काफी आसान है, लेकिन आपके पास एक और कंडीशन है, वो कंडीशन ये है कि आपके पास 60 मिनट का टाइम है जो एक बाउंडेशन है, ठीक है। तो आपको 60 मिनट्स के अंदर करना है। तो आपके माइंड में ये भी क्वेश्चन होता है कि 10 मिसलेनियस क्वेश्चन करना थोड़ा इंपॉसिबल है, because आप क्या करते हैं मैथ रीजनिंग के लिए अलग-अलग टाइम मतलब क्रिएट करते हैं। सपोज करो 22 मिनट 23 मिनट मैथ के लिए आप निकालते हैं, तो इतना थोड़ा इम्पॉसिबल हो जाता है। फिर भी मैं क्या बोल रहा हूं, 27 प्लस तो आप इजली कर पाओगे अगर आप अच्छे अच्छे क्वेश्चन पिक करते हो तो। सपोज कर लो एवरेज वाले, ये क्वेश्चन तो एग्जाम में आ ही रहे हैं, या फिर प्रॉफिट लॉस ये भी आ रहा है, एजेस वाले सम ये भी आ रहे हैं, पार्टनरशिप ये भी आ रहे हैं, मिक्सर एंड एलिगेशन ये भी आ रहा है। तो ये सारे क्वेश्चन थोड़े इजी होते हैं in comparison to compound interest वगैरह, फिर मेंसुरेशन, उनसे थोड़ा इजी होता है। तो चार, अगर चार क्वेश्चन भी आप पिक करते हैं और यहां से 25 क्वेश्चन भी करते हैं तो फिर भी आपका जो अटेम्प्ट है 29, और मैं क्या बोल रहा हूं 27 प्लस करते हैं तो ये एक गुड अटेम्प्ट माना जाता है, ठीक है। तो मैं अब आपको दिखलाता हूं क्वेश्चन, देख लो।
यह है टोटल 8 क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन के, आपको टाइमर लगाना है और ट्राई करना है। हाँ, जैसे मैंने रीजनिंग में आपको बताया था कि आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं कितने मिनट्स में, तो मैं अगर बात करूं इस सेक्शन की मैथ की, तो अगर आपको 27 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है प्लस, अब टाइम क्या होगा, मैंने वहां पर आपको टाइम दिया था 17 से लेकर 18 मिनट तक, वीडियो पॉज कर कर अटेम्प्ट करने में थोड़ा टाइम लग सकता है, that means मैंने आपको बोला था 20 मिनट्स, तो आप यहां पर भी 20 मिनट्स ले सकते हैं, ठीक है, because चलो आप 25 मिनट्स ले लो, ठीक है। अगर आप 25 मिनट्स भी लेते हैं तो 25 और रीजनिंग में 20, that means 45 minutes और 15 मिनट्स तो मस्त आपको देना ही पड़ेगा सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन के लिए, वो क्या है आप सभी को पता है, इंग्लिश, ठीक है। तो 25 मिनट्स में 27 क्वेश्चन, ये बिल्कुल पॉसिबल है, हर एक बच्चे की एबिलिटी है कि ये कर सकता है, ठीक है। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पर, आप वीडियो पॉज करो और पॉज करने के बाद आप ट्राई करो, देख, ठीक है। आपके पास टोटल देखो यहां पर मैंने 8 क्वेश्चन डाले हैं, ठीक है, ये टोटल 8 हुए। अब देखो यहां पर है टोटल 15 क्वेश्चन, क्योंकि आप सभी को पता है जो सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन आ रहे हैं वो टोटल कितने हैं, 15 है, ठीक है। तो ये टोटल थे 15 क्वेश्चन, वीडियो पॉज कर कर आप ट्राई कर सकते हैं टाइमर लगाकर, ठीक है। अब जो अगला सेक्शन है ये है हमारे पास नंबर सीरीज, ये है टोटल 5 क्वेश्चन और ये कैरी करेगा 5 मार्क्स, ठीक है। तो कितने हो गए, 15 प्लस 5 20 क्वेश्चन, ठीक है। अब दिखाते हैं आपको, हाँ डीआई, ये है टेबुलर डीआई और इसको भी आप ट्राई कीजिएगा। यहां पर एक क्वेश्चन कम है, टोटल क्वेश्चन 5 होते हैं, मैंने डाले हैं 4, ठीक है, तो कोई बात नहीं, आप ये ट्राई करो, ठीक है। अब आते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन, <coughs> सॉरी, ये देखिए, ये टोटल 6 क्वेश्चन है। पहले आप क्वेश्चन देख लो, ठीक है, उसके बाद मैं डिस्कस करूंगा करना कैसे है क्वेश्चन को, ठीक है। ये टोटल है 6 और ये रहा 4, यानी 10 क्वेश्चन। तो टोटल नंबर ऑफ जो क्वेश्चन हो गए वो हो गए 34। अब देखो जो स्टार्टिंग के क्वेश्चन है, स्टार्टिंग के क्वेश्चन कहने का मतलब है कि सिंप्लीफिकेशन, नंबर सीरीज और डीआई जो मिलाकर कितने थे 24 and rest 10 question from arithmetic. तो जो अर्थमेटिक के क्वेश्चन है, हालांकि मैं इस वीडियो को अगर सॉल्व करवाता हूं तो ये वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा, यानी ये वीडियो बन जाएगा 30 से लेकर 35 मिनट तक, ठीक है, उतना पॉसिबल नहीं है और उतना देर आप वीडियो देखोगे भी नहीं एग्जाम से पहले। तो आप एक ट्राई करना, सारे क्वेश्चन बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। तो एक काम करना, जो, जो बच्चे अगर कमेंट्स करते हैं तो जिन बच्चों को हेल्प समझ में ना आए तो आप एक दूसरे की जरूर हेल्प करना क्वेश्चन को। और अगर मैं देखूंगा जिस क्वेश्चन पर आ, आपका बहुत ज्यादा कमेंट्स आ रहा है, सपोज कर लो भैया फोर्थ नंबर क्वेश्चन बिल्कुल नहीं बन रहा है, ठीक है, बहुत सारा कमेंट आया, तो मैं फोर्थ क्वेश्चन को समझा दूंगा आपको। सपोज करो या सिक्स नंबर क्वेश्चन, या फिर आप ले लो कि नाइन नंबर क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, सपोज कर लो ये थोड़ा क्वेश्चन अच्छे अच्छे लेवल का है, नाइन नंबर क्वेश्चन किसी से नहीं बन रहा है, बहुत सारे कमेंट्स है नाइन नंबर क्वेश्चन के रिगार्डिंग, तो मैं ये क्वेश्चन आपको क्लियर कर दूंगा सारे बच्चों को, ठीक है। लेकिन बाकी सारे क्वेश्चन एक दूसरे को आप जरूर हेल्प करिएगा, ठीक है। जो बच्चे भी कमेंट्स करते हैं तो पहले आप ट्राई करो खुद से, देखो कितने मिनट्स में आप कर पाते हो, because time is so important in pre examination. तो मैंने आपको बता भी दिया है कि आप 25 मिनट्स ले सकते हैं मैथ के लिए, 25 मिनट्स में 27 प्लस आपको अटेम्प्ट करना है और ये 110% डुएबल है, ठीक है। सो आज के लिए आप सभी को का क्या thank you.